ZIM versus OMN Super Sixes match one soup Zimbabwe versus Oman ODI World Cup qualifying matches one जो कि खेले जाने वाला है। और गाइज आप लोगों को पता ही है कि इस वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग 2023 के गाइज सुपर सिक्सेस के मैचेस स्टार्ट हो चुके हैं और उसका गाइज ये पहला मैच है और अपन इस वीडियो में गाइज डिटेल में बात करेंगे इस मैच के बारे में। अपन देखेंगे गाइस जिम्बाब्वे की तरफ से वो कौन से प्लेयर है जो आपको आज के मैच में विन करा के देंगे। साथ में अपन देखेंगे ओमान की तरफ से वो कौन से प्लेयर है जो आपको आज के मैच में विन करा के देने वाले हैं। गाइज मैच काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और आपको बता दूं इस वाले मैच में विन करना बहुत आसान है। गाइज मैंने पूरा एनालाइज किया, पूरी स्टडी करी, उसके बाद मैंने देखा कि गाइज आज के मैच के पॉइंट ऑफ व्यू से तीन प्लेयर ऐसे हैं जिनको बहुत कम लोगों ने ले रखा है, बट वो आज के मैच में काफी अच्छा इंपैक्ट डालने वाले हैं। तो अपन इस वीडियो में गाइज बात करेंगे उन प्लेयर्स के बारे में कि वो कौन से प्लेयर है जिनको अपन लेकर अपनी ग्रैंड लीग में एक अच्छी रैंक लेके आ सकते हैं, साथ में स्मॉल लीग को भी इजीली विन कर सकते हैं। साथ में अपन देखेंगे कि इस सुपर सिक्सेस के इस वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग मैचेस में क्या जिम्बाब्वे अपनी प्लेइंग 11 में कोई चेंज करेगा, तो क्या प्लेइंग 11 जिम्बाब्वे की रहेगी, क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में ओमान की रहने वाली है, किस पिच पे ये मैच खेला जाएगा और कैसे गाइस अपन आज के मैच में विन कर सकते हैं, क्योंकि गाइस वो ही सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होने वाला है। गाइस अभी तक मैंने आपको इस ओडीआई वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग के जो मैचेस की जो इंफॉर्मेशन दी है ना भाई, 80% मैचेस में अच्छी विनिंग हुई है और मैंने जो आपको टीम दी है ना उस सेम टीम के साथ गाइस मैं खुद भी खेला हूं, बहुत सारे यूजर्स खेले और उनकी अच्छी विनिंग हुई है। तो आज के मैच में भी अगर आपको विन करना है ना तो गाइस दो काम इंपॉर्टेंट है जो कर लेना। एक तो इस वीडियो को गाइस पूरा वॉच कर लेना, हर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी भाई, कप्तान वाइस कप्तान किसको बनाना है, कौन से प्लेयर को ड्रॉप करना है, कौन से प्लेयर को रखना है, ये सारी तो मिल ही जाएगी। और साथ में गाइस इस वाले वीडियो में आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे भी रहेगा। मतलब अगर आप आज के मैच में इन्वेस्टमेंट करने के मूड में नहीं है और बिल्कुल फ्री में खेलकर रियल कैश विन करना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा आप किस तरीके से विन कर सकते हैं। तो गाइज आप सभी भाइयों का श्योर Expert Support फैमिली में बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के घंटे दबा के ऑल प्रेस कर दीजिए और साथ में इस वीडियो पे लाइक कर देना। आपका एक एक लाइक गाइस भाई को दिल से मोटिवेट करेगा, तो लाइक आपको जरूर करना है। तो ZIM versus OMN Super Sixes match one ODI WCQ match खेला जाएगा गाइस क्यून स्पोर्ट्स क्लब में। इस ओडीआई वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग के ज्यादातर मैचेस गाइस यहीं खेले जा रहे हैं। और अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूं तो पिच काफी ज्यादा बैलेंस लग रहा है। एक बार कोई बैट्समैन यहां पे अच्छे से टिक गया ना तो काफी रन बनाता है। तो जिम्बाब्वे गाइस आज के मैच में काफी स्ट्रॉन्ग साइड लग रहा है, तो उनके प्लेयर्स को ही प्रायोरिटी लेकर आपको टीम बनानी है। बट ओमान के भी गाइस कुछ प्लेयर है जिनको आपको अपनी टीम में रखना है, खास तौर के इनके जो बॉलर्स है ना उन्हीं में से ही कोई प्लेयर है जो मैं आपको बताऊंगा किनको रखना है।
अगर मैं यहाँ की पिच रिपोर्ट की बात करूं उससे पहले गाइस देखिए, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल, किस नाम से है, श्योर Expert Support. इस टेलीग्राम चैनल को गाइज आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लेना। कैसे ज्वाइन करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक है, बस उस पर क्लिक करना है, आपको टेलीग्राम चैनल पे आ जाना है। वहां पे आपको हर मैच का बिल्कुल फाइनल अपडेट मिलेगा। तो आज के मैच का भी अगर आपको फाइनल अपडेट चाहिए टॉस के बाद, और अगर वो मैच भी आपको चाहिए जो मैं यूट्यूब पे कवर नहीं करता बट मेरे टेलीग्राम पे करता हूं, तो वो सारे अपडेट आपको वहां पे मिलेंगे। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, comment में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक है Telegram channel sure Expert Support, बस क्लिक करना है और ज्वाइन हो जाना है हर मैच के फाइनल अपडेट के लिए। तो जरूर से आपको ज्वाइन कर लेना है। अब गाइस यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको स्कोरिंग पैटर्न बता देता हूँ किस तरीके से स्कोर बनता है। देखिए गाइस, जिम्बाब्वे चाहे पहले बैट करे या ओमान पहले बैट करे, मैटर क्या करेगा, जिम्बाब्वे कब खेल रहा है। अगर जिम्बाब्वे पहले बैटिंग करेगा ना तो भाई बड़ा स्कोर बनने वाला है। अगर ओमान पहले बैट करेगा तो फिर ज्यादा बड़ा स्कोर नहीं बनेगा, लगभग 250 तक। बट जिम्बाब्वे अगर खेलता है तो 300 प्लस बनने वाला है। तो ये चीज आप थोड़ी सी ध्यान में लेके चलना। स्कोरिंग पैटर्न की बात करूं, हर तरह का स्कोर यहाँ पे बनता है। और अभी तक गई जिम्बाब्वे और ओमान के बीच कोई मैच हुआ ही नहीं, एक भी मैच नहीं हुआ। तो ये पहला मैच खेलेगी दोनों टीमें, तो काफी इंटरेस्टिंग मैच होगा। और साथ में अगर इस वाले पिच पे मैं बात करूं, पेसर और स्पिनर्स में कौन सबसे ज्यादा विकेट लेता है, तो भाई यहाँ पे स्पिनर्स को 30 विकेट्स मिले हैं और पेसर्स को 29। तो यहाँ पे हर प्लेयर बॉलर को हेल्प मिलती है, चाहे वो स्पिनर हो या फिर फास्ट बॉलर हो। आपने देखा है हसरंगा काफी विकेट्स निकाल रहा है, साथ में फास्ट बॉलर्स भी अच्छे विकेट निकाल रहे हैं। तो यहाँ पे गाइस बॉलर्स का सिलेक्शन केवल उसी बेस पे होगा, जो बेस्ट बॉलर होगा ना उसी को ही पिक करना है। आज के मैच के लिए मैंने आपके लिए बेस्ट बॉलर पिक कर भी लिया है, कौन है अभी आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। बस गाइज वीडियो पे लाइक कर देना। और गाइज एक आपसे रिक्वेस्ट है, आप है ना पूरा वीडियो वॉच नहीं करते, फिर आपके मैसेज आते हैं कि भाई लॉस हो गया। गाइज देखिए हर इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट होती है, एक भी प्लेयर आपने गलत सेलेक्ट कर लिया ना वहीं लॉस हो जाएगा, इसलिए पूरा वीडियो देखा करो और वीडियो पे लाइक कर देना। इस वीडियो का टारगेट भाई 2000 लाइक्स का है, अगर आपने कंप्लीट करा दिया ना तो भाई खुश हो जाएगा। अब गाइस देखिए लेटेस्ट तीन मैच जो यहाँ पे खेले गए ना अभी, उसमें किस तरीके का स्कोर बना है वो थोड़ा आपको बता देता हूँ। इसके बाद अपन सीधा प्लेइंग 11 देखेंगे और इंफॉर्मेशन देखेंगे एक एक प्लेयर्स की। 23 जून को मैच हुआ ओमान श्रीलंका, ओमान 98 पे ऑल आउट हुआ, श्रीलंका ने 100 रन बना के मैच स्कोर चेस कर लिया। 27 जून को मैच हुआ श्रीलंका स्कॉटलैंड, श्रीलंका 245, इसके बाद स्कॉटलैंड एक पे ऑल आउट हो गया। और 25 जून को मैच हुआ श्रीलंका आयरलैंड, श्रीलंका 325 बनाया और आयरलैंड 192 पे ऑल आउट हो गया। तो यहाँ पे अगर जिम्बाब्वे पहले बैट करता है ना तो भाई वो बड़ा स्कोर बनाएगा और जल्दी भी बना लेता है, कम भी बनाता है तो भी वो इजीली ओमान को रोक लेगा। तो मैटर करेगा जिम्बाब्वे कब खेल रहा है, उसी को ध्यान में रखकर ही अपन आज के मैच की टीम बनाने वाले हैं।
अब गाइस क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में रहेगी, क्या कोई चेंज होगा या फिर इस सुपर सिक्सेस में भी वही प्लेयर्स उतरने वाले हैं जो अभी लेटेस्ट प्रीवियस मैचों में उतरे थे। तो जिम्बाब्वे की प्लेइंग 11 की बात करूं तो भाई इनके विकेट कीपर गुम्बी ओपनिंग पे आएंगे इनोसेंट काइया के साथ, या फिर हो सकता है क्रैग एरविन भी ओपनिंग पे आ जाए। तो यह ओपनिंग पे दो ऑप्शन है, इनोसेंट काइया या फिर क्रैग एरविन। इसके बाद सीन विलियम्स जबरदस्त फॉर्म वाला प्लेयर है और सिकंदर राजा, ये जिम्बाब्वे के आपको पता ही है पिलर है, ये दोनों काफी अच्छा करते हैं। इसके अलावा रियान बल, इसके बाद लूक जोंगवे आएंगे, इसके अलावा यहाँ पे आएंगे आपको मनुमानी, ब्रैड इवांस, महादेवरा, मसकजादे और एन गेवरा। ये जिम्बाब्वे की एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 है। तो मुझे लग रहा है जिम्बाब्वे जो लास्ट मैच में उतरा था ना, सेम प्लेइंग 11 के साथ उतरेगा, ज्यादा कोई चेंज करेगा नहीं। अगर कुछ भी अपडेट आएगा आपको सब टेलीग्राम पे मिलेगा, वहां पे आप एक्टिव रहना, हर चीज आपको पता लगेगी। ओमान की तरफ से भाई कश्यप प्रजापति के साथ जतिंदर सिंह ओपनिंग पे आएंगे, इसके बाद आकिब इलियास, जिशान मकसूद, मोहम्मद नदीम आएंगे, अयान खान आने वाले हैं, शोएब खान आने वाले हैं, नसीम खुशी, फैयाज भट्ट, जय ओडेरा और बिलाल खान। अब गाइस इस टीम में है ना कई प्लेयर ऐसे हैं जो काफी नीचे बैटिंग कर रहे हैं, बट वो काफी इंपैक्टफुल होने वाले हैं। अब वो कौन से प्लेयर है वो ही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, जिससे आपको पता लगेगा कि भाई लोअर सेलेक्टेड परसेंटेज वाले जो प्लेयर है ना वो आज के मैच में बहुत इंपॉर्टेंट बनेंगे। क्यों बनेंगे अभी आपको सब एक एक चीजें क्लियर होती जाएगी। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में चलते हैं भाई जिम्बाब्वे की साइड से। यहां पे इनका प्लेयर है भाई गम्बी, ओपनिंग पे आएगा और विकेट कीपर में तो मेरे हिसाब से ये डिफॉल्ट पिक है, लगभग सभी की टीम में यही होने वाला है। अगर आप लास्ट चार मैचों में देखोगे ना भाई, 78, 26, 40, 25, ओडीआई में एवरेज आप देखिए लगभग 48 टू का है, तो मेरे हिसाब से बेस्ट फॉर्म में। नसीम खुशी की बात करूं भाई, ओडीआई में एवरेज 16 का ही है। वैसे इसकी भी अगर आप फॉर्म देखोगे ना इस रिसेंटली ओडीआई मैचेस में, तो लास्ट तीन मैचों में भाई 46 बनाए, 69 बनाए, इस वेन्यू पर दो मैच खेले, 70 रन बनाए। तो विकेट कीपर में भाई दोनों ही प्लेयर बढ़िया है। वैसे तो नसीम खुशी भी अच्छा है और गम्बी भी अच्छा है, बट गम्बी को तो गाइस मैं डेफिनेटली अपनी टीम में लेके आऊंगा, बट नसीम खुशी का रोल भी इंपॉर्टेंट होगा, तो वो उसको कैसे पिक करना है अभी आपको आगे पता लगेगा जब आप पूरा वीडियो वॉच करेंगे। यहां पे गाइस मैं बात करूं जिम्बाब्वे के बैटिंग सेक्शन की कि ZIM की तरफ से कौन से बैट्समैन को पिक करके चले, तो यहां पे पहला नाम है भाई वेस्ली महादेवरा। ये गाइस देखिए प्लेयर तो बहुत जबरदस्त है, अगर आप इसको प्लेयर की बात करोगे ना तो 31 मैचेस में 13 विकेट है, साथ में 641 रन है। बट इस ODI wcq 2023 की बात करोगे ना तो यहाँ पे थोड़ी फॉर्म खराब है। अगर आप लास्ट तीन मैचों में देखोगे ना तो विकेट तो मिला नहीं, बाकी रन से भी आप देखोगे तो केवल 32 रन एक हाईएस्ट बनाए। क्रैग एरविन और इनोसेंट काइया दोनों का मैं आपको रिकॉर्ड दिखा देता हूं। क्रैग एरविन आपको पता ही है इनका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बैटर है और लास्ट तीन मैचों में 47, 50, 121, इस वेन्यू पर एवरेज 35 का है और बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, डबल टिक वाला प्लेयर है। और इनोसेंट काइया की बात करूं, ये भी गाइस काफी अच्छी बैटिंग कर लेता है, लगभग लास्ट मैच में बत्तीस बनाए। और मनु मानी मेरे हिसाब से कुछ खास नहीं कर रहा, क्योंकि अगर आप ओडीआई में एवरेज देखोगे ना तो इसका केवल 16 का है। तो इस प्लेयर को देखिए कम लोग लेके आएंगे। हाँ, बट अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो ना तो ग्रैंड लीग में इस प्लेयर को टारगेट कर सकते हो, बट स्मॉल लीग के लिए बेटर नहीं है। तो यहाँ पे आपको किसको पिक करना है, देखिए अगर आप एसएल खेल रहे हो या जीएल खेल रहे हो, इन दोनों में ही गाइस मेरे हिसाब से आपको है ना क्रैग एरविन को तो रखना ही रखना है, और अगर काइया खेलता है तो उसको भी आप रख सकते हो। दोनों एक बेटर पिक है, बाकी दोनों इतने बेटर नहीं है यहाँ पे महादेवरा और मरुमानी। अब इनमें से आपको किसको रखना है वो आपका डिसीजन है, पर मैंने मेरी चॉइस बता दी है कि आपको इनको रखना चाहिए, जो एक बेटर पिक है आज के मैच के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं ओमान की बैटिंग सेक्शन की, ओएमएन की तरफ से आज के मैच में किसको पिक करें, तो पहला नाम है देखिए कश्यप प्रजापति का। ओपनिंग पे आएगा भाई, मैं इसका सेलेक्टेड परसेंटेज देख रहा था, 70% से ज्यादा लोगों ने इसको पिक कर रखा है। रीजन क्या है सबसे बड़ा भाई, ओपनिंग पे आएगा, ये सबसे बड़ा रीजन है। बट अगर आप रिसेंटली अगर ओडीआई मैचेस की परफॉर्मेंस देखोगे आप इसकी, तो लास्ट चार मैचों में बारह एक छह, हाँ जब स्टार्टिंग हुआ था जब 72 बनाए थे, तो भाई एक मैच के बेस पर आप किसी प्लेयर को जज नहीं कर सकते। तो मेरे हिसाब से उतना बेटर पिक नहीं है। इस वेन्यू पर चार मैच खेले, 91 रन बनाए, एवरेज जरूर अच्छा है, आप रख सकते हो, बट इससे एक बेटर प्लेयर आपको बताऊंगा जिसको कम लोगों ने ले रखा है, बट वो आज के मैच में अच्छा कर सकता है। कौन सा प्लेयर है अभी पता लगेगा, और उसका नाम है भाई Shoaib Khan. Batting order guys जरूर लोअर डाउन है, बट अगर आप इसकी फॉर्म देखोगे ना लास्ट चार मैचों की, आप देखिए खुद यहाँ पे छत्तीस जीरो बावन उन्नीस, ओडीआई में एवरेज देखिए चौंतीस का है, कहीं ना कहीं क्लास पता लग रही है इस प्लेयर की। तो प्रजापति की जगह आप शोएब खान के साथ जाते हो, इस पे रिस्क लेते हो, अगर ये अच्छा कर जाता है तो आपकी रैंक ऑटोमेटिक ऊपर आएगी। तो इसलिए गाइज श्योर Expert Support के यूजर्स मेरा वीडियो देखते हैं, क्योंकि गाइज मैं आपको हर इंफॉर्मेशन देता हूं जो एक बेस्ट होती है। बाकी चॉइस आपकी है, आपको क्या करना है। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जब भी कोई वीडियो मैच कवर होगा ना बेस्ट ही होगा। ऐसा नहीं है कि केवल भाई टाइम पास किया मैच कवर कर दिया, हाँ ठीक है, नहीं भाई क्वालिटी के साथ बेस्ट कंटेंट। जतिंदर सिंह की बात करूं भाई ओपनिंग पे आएगा, अभी थोड़ी फॉर्म खराब है इस डब्ल्यूसी की वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग 2023 में। अगर आप देखोगे लास्ट चार मैचों में चौदह इक्कीस दो एक, इस वेन्यू पर चार मैच खेले केवल अड़तीस रन बनाए। तो मेरे हिसाब से गाइस यहाँ पे जो बेस्ट पिक है वो है शोएब खान। बाकी आप प्रजापति को लेना चाहो डेफिनेटली रख सकते हो, क्योंकि एक मैच में 72 रन भी बना के आया, बट कहीं ना कहीं गाइस इन तीनों में से किसी का सिलेक्शन आपकी रैंक को काफी ज्यादा फैक्टर करेगा। अगर आप सोच रहे हो सीन विलियम्स सिकंदर राजा को कप्तान वाइस कप्तान बना के आप विन कर जाओगे, भाई नहीं, हर कोई बनाएगा।
आपने क्या डिफरेंट करा है वो यहीं पर ही पता लगेगा। तो यहाँ पे शोएब खान एक बेटर पिक हो सकता है मेरे हिसाब से। और गाइज वीडियो पे लाइक कर दिया करो, आपका एक एक लाइक भाई को मोटिवेट करता है। 2000 लाइक्स का टारगेट दिया है आप लोगों को, जरूर कंप्लीट कराना। और अगर आप इन्वेस्टमेंट करने के मूड में नहीं हो ना भाई, मेरे हर वीडियो में फ्री गिव अवे रहता है, इस वाले वीडियो में भी है, कैसे मिलेगा बताऊंगा, सीधी एंट्री है, जरूर पूरा वीडियो देखना। जिम्बाब्वे के ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए सीन विलियम्स है, सिकंदर राजा है, रेयान बल है। अप्रॉक्स सभी की टीमों में ये होने वाले हैं, क्योंकि सीन विलियम्स इस वाले वर्ल्ड कप में बहुत ही अच्छी फॉर्म में, लास्ट मैच में 174, उससे पहले 23, उससे पहले 91, उससे पहले 102, मतलब चार मैचों में दो सेंचुरी एक हाफ सेंचुरी, वो भी पूरे लगभग सेंचुरी के करीब ही थी। इस वेन्यू पर एवरेज 34 का है, जबरदस्त प्लेयर है, कप्तान भी बना सकते हो। रियान बल की बात करूं भाई, बहुत ही अटैकिंग खेलता है, लास्ट मैच में 47, उससे पहले 50, 16, 7 में एक विकेट, दोनों मस्ट पिक प्लेयर है, मतलब ड्रॉप करने का सवाल ही नहीं बनता। और सिकंदर राजा गाइस इनका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पिक है, क्योंकि ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी अच्छे करता है। 48 रन दो विकेट, अड़सठ रन दो विकेट, 102 रन चार विकेट, तो मेरे हिसाब से ये भी काफी बेटर है। तो तीनों ऑलराउंडर्स को गाइस अपन अपनी टीम में रखेंगे, जिसमें राजा भी हो गया, सीन विलियम्स भी हो गया और रेयान बल भी हो गया। गाइस आपको पता ही है इस ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 का शेड्यूल रिलीज हो चुका है, तो ये वाली फाइट और ज्यादा खतरनाक हो जाएगी, क्योंकि हर कोई टीम चाहेगी कि इसमें जगह बनाए और वर्ल्ड कप खेले। वो गाइस अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है किसी भी कंट्री के लिए। अपन तो चाहेंगे India ये वाला वर्ल्ड कप उठाए, क्योंकि इस बार का वर्ल्ड कप India में हो रहा है गाइस, और इस वर्ल्ड कप में आपके लिए बेस्ट इंफॉर्मेशन लेके आने वाला हूं मैं, तो इसलिए इस चैनल के साथ बने रहना। ओमान के ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए अयान खान है, इनका ऑलराउंडर सेक्शन बहुत ही अच्छा है, अगर आप देखोगे ना बहुत बढ़िया है। वेन्यू पर भाई चार मैच 133 रन दो विकेट, और अगर आप रन देखोगे ना हर मैच में रन बनाता है अयान खान, तीस रन, इकतालीस रन, इकतालीस रन एक विकेट, इक्कीस रन एक विकेट। जिशान मकसूद की बात करूं भाई, लास्ट तीन मैचों से फॉर्म अच्छी नहीं है, ये प्लेयर बहुत जबरदस्त है, बट अभी रिसेंटली अगर मैं फॉर्म की बात करूंगा तो उतनी बेटर नहीं है। देखिए आप ओवरऑल परफॉर्मेंस के बेस पर जज नहीं कर सकते भाई, अभी करंट पे प्लेयर की फॉर्म कैसी है वो ज्यादा मैटर करती है, तो वो अभी इतनी बेटर नहीं है, तो आप रिस्क ले सकते हो, बट थोड़ा फॉर्म खराब है। आकिब इलियास गाइस काफी अच्छा प्लेयर है मेरे हिसाब से, इसको लेके मैं बड़ा कंफ्यूजन था जब मैंने अभी फाइनल टीम बनाई ना, तो मैं बड़ा कंफ्यूज हुआ कि इसको रखूं या ड्रॉप करूं, क्योंकि प्लेयर बहुत अच्छा है, हर मैच में पॉइंट दे रहा है, इकतीस रन, तिरपन रन, बावन रन। इस वेन्यू पर एवरेज भी आप देखोगे ना तो इसका पैंतीस का है, तो मेरे हिसाब से ये काफी अच्छा प्लेयर है। जैसे अभी जो लेटेस्ट मैच गया था उसमें क्रिस सोल के बारे में मैंने आपको बताया था, ग्रिफ्स के बारे में मैंने आपको बताया था, जिनने भी मेरा वीडियो देखा था ना उन्होंने उसको रखा था और वन साइडेड विनिंग हुई।
मोहम्मद नदीम की बात करूं, इसको आप रख सकते हो। बाकी इस वेन्यू पर इसका भी एवरेज बहुत अच्छा है, पचपन का है, बहुत कम लोग लेके आ रहे हैं, पर मोहम्मद नदीम आपकी ग्रैंड लीग के लिए बढ़िया है। आकिब इलियास आपकी ग्रैंड लीग के लिए बढ़िया है, क्योंकि इन दोनों को कम लोगों ने ले रखा है। तो आकिब इलियास और मोहम्मद नदीम पे डेफिनेटली फोकस करिएगा, जो भी भाई थोड़ा रिस्क ले सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग खेलने में इंटरेस्टेड है। बाकी अयान खान तो मस्ट पिक रहेगा, ज्यादातर लोगों की टीम में आपको मिलने वाला है। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं जिम्बाब्वे के बॉलिंग सिलेक्शन की कि ZIM की तरफ से बॉलिंग में अपन किसको पिक करें, तो पहला नाम है भाई रिचर्ड एनगेवरा, काफी इंपॉर्टेंट बॉलर है, बहुत अच्छी फॉर्म में भी है। और बाकी इस वेन्यू पर भाई अभी तक इसको विकेट मिला नहीं है, बट मुझे लग रहा है आज के मैच में मिल जाएगा, क्योंकि ओमान है ना इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग साइड नहीं है। और अगर आप लास्ट चार मैचों में देखोगे दो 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 चार, तो खतरनाक फॉर्म है। ब्रैड इवांस आपके पास चॉइस है, फास्ट बॉलर है। वेलिंगटन मसकजादे है इस वेन्यू पर, इसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, नौ मैच में तेरह विकेट है, तो ग्रैंड लीग खेलने वाले थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं इस प्लेयर के, क्योंकि इस वेन्यू पर विकेट निकाले हैं और एन गेवरा ने नहीं निकाले, तो ये थोड़ा सा डिफरेंशियल हो सकता है। और ल्यूक जोंगवी की बात करूं, एक विकेट मिला है रिसेंटली, बाकी अठारह का एवरेज, साथ में छह विकेट। तो मेरे हिसाब से देखिए रिचर्ड को तो रखना ही पड़ेगा, और एक अगर आप लेना चाहो तो वेलिंगटन के साथ जा सकते हो, एक बेटर पिक लग रहा है इस वेन्यू के अकॉर्डिंग। तो मैंने आपको बता दिया है किसको आपको रखना चाहिए। यहां पे बात करूं भाई ओमान के बॉलिंग सिलेक्शन की, कि ओमान की तरफ से अपन बॉलिंग में किसको पिक करें यहां पे, तो यहां पे गाइस देखिए तीन नाम है। पहला नाम है बिलाल खान, जो कि फास्ट बॉलर है, और अगर आप रिसेंटली ओडीआई मैचेस में देखोगे तो भाई पांच विकेट, उससे पहले विकेट मिला नहीं, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले दो विकेट, इस वेन्यू पर चार मैच खेले नौ विकेट, तो जबरदस्त प्लेयर है गाइस। ये ओमान का सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर है, क्योंकि आप देखिए ओडीआई के पचपन मैचेस खेल चुका है ये, और साथ में एक सौ बीस विकेट भी निकाले, तो इस प्लेयर को तो ड्रॉप करने का सवाल बनता ही नहीं है, काफी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा बिलाल खान। जय ओदेरा की बात करूं भाई, टीम का स्पिनर है, इस वेन्यू पर चार मैच पांच विकेट, और आप देखिए अधिकतर मैचेस में इसको भी विकेट मिल ही रहे हैं। और फयाज भट्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पिक है बिलाल खान के बाद इस टीम में बॉलिंग सिलेक्शन में, फास्ट बॉलर है, इस वेन्यू पर चार मैच छह विकेट, और बाकी आप देखिए दस रन दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे आप दो बॉलर जरूर डेफिनेटली रखना इनकी तरफ से, ओमान की साइड से एक तो फैयाज भट्ट और एक बिलाल खान, दोनों काफी इंपॉर्टेंट बॉलर लग रहे हैं, एक अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं आज के मैच में भी, तो डेफिनेटली आपको रखना है इन दोनों बॉलर्स को अपनी टीम में। कौन कौन? बिलाल खान और फैयाज भट्ट, काफी इंपॉर्टेंट पिक यहाँ पे लग रहे हैं।
जिम्बाब्वे की तरफ से गाइस आज के मैच में क्या कोई चेंज हो सकता है या फिर वही सेम टीम उतरेगी जो पहले वाले मैच में उतरी है। देखिए मैं आपको उन प्लेयर्स का रिकॉर्ड भी बता देता हूँ, अगर वो खेलते हैं तो आप उनमें से किसी को रख सकते हो। इसमें यहाँ पे क्लाइव है, ब्लेसिंग मुजरबानी है, मेरे हिसाब से एक बढ़िया बॉलर है, फास्ट बॉलर है, और टेंडाई चतारा है जो काफी मैचेस खेल चुका है, ओडीआई के पिचासी मैचेस खेल चुका है, बट अभी ज्यादा इसको मौका मिल नहीं रहा, बट अगर ये खेलता है तो डेफिनेटली फोकस करने वाला प्लेयर है टेंडाई चतारा, डेफिनेटली आप रख लेना अपनी टीम में अगर वो लाइनअप में आता है। एक इंपॉर्टेंट पिक बॉलर है जो मैं आपको बता रहा हूं। ओमान की तरफ से देखिए सूरज कुमार है, चौबीस का एवरेज है ओडीआई में, संदीप गाउड है, यहाँ पे श्रीवास्तव है और कलीमुल्ला है। इनमें से भी अगर कोई खेले तो मेरे हिसाब से कोई लेने वाला प्लेयर नहीं है। हाँ अगर कोई होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे जरूर अपडेट दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, टॉप पे पिन किया हुआ, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे आपको अपडेट मिल जाएगा। अब गाइस आज के मैच में सबसे बड़ी बात है जिम्बाब्वे की तरफ से कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा और पावर प्ले और डेथ में कौन कराएगा। इसके बाद अपन फाइनल टीम देखेंगे, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन देखेंगे और फ्री गिव अवे भी आने वाला है, तो बिल्कुल वीडियो के साथ बने रहना, कहीं भी स्किप मत करना। जिम्बाब्वे की साइड से देखिए रिचर्ड एनगेवरा है जो पूरे दस ओवर करेगा, ब्रैड एवांस है, सिकंदर राजा है, ल्यूक जोंगवे है, रियान बल है। तो पांच बॉलर है, पूरे पचास ओवर ये कर देंगे, तो इनके पास कोई स्पेस नहीं है और ये लगभग सभी को बॉलिंग मिलेगी। और डेथ में आएंगे रिचर्ड एनगेवरा और रियान बल। अगर आज के मैच में ओमान पहले बैटिंग करता है तो इन सारे बॉलर्स का रोल इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि मुझे लग रहा है जिम्बाब्वे जिस तरीके की फॉर्म में है वो ओमान को जल्दी रोक सकता है। ओमान की तरफ से देखिए बिलाल खान और फैयाज भट्ट, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ये दो इनके इंपॉर्टेंट बॉलर है और पूरे ओवर्स करेंगे। इसके बाद मोहम्मद नदीम है, जिशान मकसूद है, जय ओडेरा है, अयान खान है और आकिब इलियास है। डेथ में आएंगे भाई बिलाल खान और फैयाज भट्ट, ये दोनों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बॉलर हो गए क्योंकि डेथ में भी आ रहे हैं। अब ZIM versus OMN ICC ODI WCQ super sixes match one की क्या मैंने टीम बनाई है। बाकी एक चीज बता दूं गाइस, इस वाली टीम में अगर मैं कुछ भी चेंज करूंगा ना टॉस के टाइम पे, तो फाइनल अपडेट के लिए आपको Telegram channel sure expert support पे एक्टिव रहना है, वहीं पर ही आपको अपडेट मिलेगा। कैसे ज्वाइन करना है इसी वीडियो के भाई डिस्क्रिप्शन में comment में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक है, बस उस पर क्लिक करना है और आप ज्वाइन कर सकते हो। सिंपली क्लिक करके ज्वाइन जरूर कर लेना। यहाँ पे देखिए विकेट कीपर में जे गुम्बी सबसे बेस्ट पिक है। बाकी दूसरा ऑप्शन जो मैंने आपको बताया था ओमान का, वो भी काफी अच्छा प्लेयर है क्योंकि फॉर्म मैंने बताई थी उसके इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे क्रैग एरविन को रखा है और यहाँ पे एस खान, एस खान के साथ मैं गया हूँ, बाकी आप प्रजापति के साथ भी जा सकते हो, एक वो भी आपके पास ऑप्शन है। यहाँ पे रखा है भाई ए खान, सीन विलियम्स, सिकंदर रजा और रेयान बल। जिम्बाब्वे के ये तीन ऑलराउंडर्स को तो ड्रॉप किसी भी कंडीशन में नहीं कर सकते।
यहाँ पे रखा है भाई बिलाल खान, फैयाज भट्ट, ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट बॉलर है ओमान के। और यहाँ पे रखा है रिचर्ड एंड गेवरा। मैंने अभी के लिए भाई 10 ही प्लेयर सेलेक्ट किए हैं, बाकी का एक प्लेयर या तो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेना या फिर मैं टॉस के टाइम थोड़ा सा देख के अपडेट दे के आपको मेरे टेलीग्राम पे बता दूंगा, वहां पे आप आ जाना, वहां पे आपको अपडेट मिल जाएगा कि भाई जो लास्ट एक प्लेयर है उसमें से किसको रखना है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि इस वाले मैच में कप्तान और वाइस कप्तान किसको बनाए, वो अपन थोड़ा सा देख लेते हैं। उससे पहले गाइस आप लोगों के लिए छह हजार रुपए का फ्री गिव अवे चल रहा है। गिव अवे आपको कहां पे मिलेगा, बिल्कुल फ्री एंट्री है। गिव अवे मिलेगा आपको League11 ऐप पे। और League11 ऐप को कैसे डाउनलोड करना है भाई, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको League11 ऐप का लिंक दिखेगा। सबसे पहले टेलीग्राम का है, उसके बाद League11 ऐप का लिंक है, उस पर क्लिक करके ऐप को डाउनलोड करना है, मैच ओपन करना है, इस वाले मैच पे जाना है, ओपन करना है, आपको गिव अवे शो हो जाएगा। बिल्कुल फ्री एंट्री है, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। और ज्यादा से ज्यादा क्वांटिटी में डिपॉजिट करना है, इस ऐप पे खेलना है, क्योंकि यहाँ विनिंग बहुत आसान है और आप इजीली विन कर सकते हो। बट इस ऐप पे भाई थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले और संभल के खेले। कप्तान वाइस कप्तान के लिए तो देखिए ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है नहीं, सिकंदर राजा और सीन विलियम्स ये दो बेस्ट चॉइस है। बाकी मैं फाइनली आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, वहां पे आप एक्टिव रहना। तो OMN versus ZIM ICC ODI WCQ qualifying matches detail preview यहीं खत्म होता है। और आप लोगों ने भाई मेरे वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना। और मैंने आपको बोला इस ऐप पे खेलो, वहां खेलो, देखो खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी फोर्स नहीं कर रहा, आपकी इच्छा हो तो खेलो, अदरवाइज मत खेलो। पर जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना और चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार। बाकी गाइस देखिए कुछ भी चेंज आएगा, कुछ भी अपडेट आएगा, वो सब मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता ही दूंगा, वहां पे आप एक्टिव रहना। बाकी वाइस कप्तान में अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो कुछ अपने अकॉर्डिंग भी चेंजेस कर सकते हो। अगर आपको कोई लगता है कि भाई इस प्लेयर को बनाना चाहिए तो आप अपने अकॉर्डिंग भी चेंजेस कर सकते हो। बाकी मैं मेरी तरफ से जो भी अपडेट आएगा वो सब आपको टेलीग्राम पे बता ही दूंगा और उसका लिंक मैंने आपको बता ही दिया इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ है, बस क्लिक करना है और आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है भाइयों, नमस्कार।